सब्सक्राइब कीजिए स्मार्ट ब्रेंड राइडर्स यूटूब चनल को और दबाईए इस घंटी के बटन को हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तो आज हम फिर हाजी रहे एक न्यू इंट्रेस्टिंग पहली के साथ पर अगर आप हमारे यूटूब चनल पर नए हैं तो हमारे यूटूब चनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और ये बैल बटन को भी दबा लीजिए तो चलिए शुरू करते हैं सुबह का टाइम था तभी दिपिका और रनवीर एक एडवेंचर करने का प्लान बनाते हैं तो दिपिका बोलती है कि आज अपन पहाड़ी उपर चलते हैं वहाँ पर कैंपिंग करेंगे और वही पर नाइट स्पेंट करेंगे तो रनवीर को ये आइडिया अच्छा लगता है तो दोनों पहाड़ी की तरफ निकल पड़ते हैं और कुछी समय में वो एक पहाड़ पर पहुँच जाते हैं पर जैसे ही रात होती है तो उनके कैंप के पास एक चुड़ैल आ जाती है तो रनवीर और दिपिका बहुत जादा डर जाते हैं चुड़ैल फिर दिपिका के चार डुप्लिकेट बना देती है और फिर चुड़ैल बोलती है कि तुमको इनमें से असली दिपिका को पहचानना है अगर तुमने असली दिपिका को पहचान लिया तो तुम दोनों को छोड़ दूँगी वरना मैं तुम दोनों को यहीं पर मार दूँगी तो रनवीर थोड़ा सोच में पड़ जाता है और कुछी समय में वो असली दीपी का को पहचान लेता है कैसे? आखिर कैसे रनवीर को पता लगा कि असली दीपी का कौन है? आंसर देखने से पहले आप इसका सही जवाब कमेंट में बताईए आपका समय शुरू होता है अब तो दोस्तो जो असली दिपिक अख्थी उसके पर्स पर एक ताज बना होता है और चुडैल ने जो डुप्लिकेट बनाया था उसमें से किसी के पर्स पर भी ताज नहीं बना था तो रनवीर इस बात को याद कर लेता है और चुडैल भी फिर दिपिका को सही कर देती है और वहाँ से चली जाती है दूसरी पहेली खड़े नाक पर पकड़े कान बोलो बच्चो कोन सैतान तो दोस्तो इस पहेली का जवाब आप हमें कमेंट करके बताईए आपका समय शुरू होता है अब तो इस पहेली का सही जवाब है चश्मा तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताए और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और साथ में बैल बटन को भी दबा ले अज़िए